So, good morning students, we are going to teach you class 7th subject SST. Chapter 1, New Kings and Kingdoms. Students, हमने last video में against the Turkish innovations तक पढ़ाया था. So, let's start Turkey innovations. Turkey आकरमाड. तुरकी आकरमाड कारियों में हम सबसे पहले महमुद गजनी के बारे में पढ़ेंगे. The son of Svaktigin was Mehmud Gajani. Svaktigin का पोत्र Mehmud Gajani था. ये तुरकी रूलर्स who attacked India 70 times from AD 1000 to AD 1027. जो एक तुरकी सासक था जिसने भारत पर 1127 तक सत्रे वार आकरमाड किया था. He had no interest in buildings and empire in India. उसे भारत में समरज बनाने की कोई दिल्चस्पी नहीं थी. His main objective was to take away wealth from India. उसका मुख्य उद्देश भारत से धन चीनना था. He plundered rich temples and cities in northern India. उसने उत्री भारत में समरद मंदिरों और सहरों को loot लिया. Another important purpose of his attack was to reduce the import of horses from अरव traders and encourage the horse traders of गजनी to replace them. उनके हमलों का एक अन्य महत्पुड उद्देश अरव ब्यापारियों से गोड़ों की आजात को कम करना और गजनी के गोड़ों ब्यापारियों को उन्हें बदलने के लिए प्रोशायत करना था. The sixth and the most important invasion of महमुद वाज his attack in AD 1025 on the सुमनाद temple in कातियवाड. सुलेवा और महमुद के आकरमड का सबसे महत्पुड आकरमड 1125 ECV में कातियवाड के सुमनाद मंदिर पर हमला था. विचवाज famous for its riches जो अपने धन के लिए प्रशिद था. As a result of महमुद's attacks the Turks news, how to cross the chain mountain of India from the north west. महमुद के अमलों के पड़ाम स्वरूप तुर्क उत्तरपच्मी से भारत के स्रंकला पाड़ों को अटेक करना जानते थे. After the death of महमुद, his impact collapsed महमुद की मृत्यू के वाद उसका समराज ढह गया. After 150 years, the Turkish invader against invaded India under the leadership of महम्मद गौरी. 150 साल बाद तुर्की आकरमड कारियों ने फिर से मुहम्मद गौरी के नित्रत में भारत पर आकरमड किया. महम्मद गौरी इन्वेडिड इंडिया इन एड़ी 1175 मुहम्मद गौरी ने 1175 इसवी में भारत पर आकरमड किया. He was the ruler of घोर in Central Asia. वह मद एसिया में घोर का सासक था. He conquered मुलतान, गुजरात, पिशावर और स्याल कोर्ट. उन्होंने मुलतान, गुजरात, पिशावर और स्याल कोर्ट पर विजय प्राप्त की. He made Punjab his ways in India. उन्होंने पंजाब को भारत में अपना आधर बनाया. He wanted to set up a full-fledged empire in North India. वहाँ उत्तर भारत में पुड़ विक्सित सामराज इस्तापित करना चाते थे.